नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे पौधों के बारे में जो बहुत ज़्यादा बारिश से ख़राब हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा जब बारिश पड़ने लग जाती है तो कुछ प्लांट होते हैं वो धीरे धीरे गल के ख़राब हो जाते हैं। तो इस लिस्ट में सबसे पहला प्लांट है दोस्तों कोलियस का। बहुत ज़्यादा अगर बारिश होती है और मिट्टी लंबे टाइम तक गीली रह जाती है पॉट की तो कोलियस प्लांट जो होता है वो नीचे से गल के ख़राब हो जाता है। अगर बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और आपका प्लांट गमले में लगा हुआ है तो गमले को उठा के ऐसी जगह पर रख दीजिए जहाँ पर बारिश उस पर ना पड़े। इसके साथ ही दोस्तों जितने भी हमारे सक्यूलेंट प्लांट होते हैं, जैसे इचिवेरिया हो गया, जेलीबीन सिडम हो गया, बेबी सनरोज प्लांट हो गया, या फिर आपके पास कोई और भी सक्यूलेंट प्लांट है, आप उन सभी सक्यूलेंट प्लांट को बहुत ज़्यादा बारिश से बचा के रखिए। बहुत ज़्यादा बारिश में होता ये है कि जो सक्यूलेंट प्लांट होते हैं वो नीचे से गल के ख़राब हो जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा बारिश में आपको इनके गमले को अलग रखना है। देखिए इस तरीके से मेरा एक पॉट बाहर ही रह गया था, बहुत ज़्यादा बारिश के कारण ये इस तरीके से नीचे से गलने लग जाता है। अगर बारिश के कारण आपका सक्यूलेंट प्लांट नीचे से गल चुका है तो आप उसकी ऊपर से कटिंग करके उसकी कटिंग से नया प्लांट तैयार कर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों अगर आपके पास ब्रह्मकमल का प्लांट है तो इस प्लांट को भी आप बहुत ज़्यादा बारिश से बचाइए। गमले में लगा रहता है, अगर बहुत ज़्यादा बारिश इसमें पड़ती है तो ये प्लांट भी आपका ख़राब हो सकता है। इसके साथ ही दोस्तों बास्केट प्लांट, जिसे हम चैन प्लांट भी बोलते हैं, ये प्लांट भी बहुत ज़्यादा बारिश के कारण नीचे से गलने लग जाता है। इसके साथ ही purple heart plant, purple heart plant भी अगर गमले में लगा हो और बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है तो ये प्लांट भी धीरे धीरे गल जाता है। अगर ये प्लांट ज़मीन में लगे होते हैं तो बारिश का, ज़्यादा बारिश का इन पर कोई भी असर नहीं होता। इसके साथ ही दोस्तों pony tail palm pony tail palm भी दोस्तों अगर बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो जो इसका नीचे से कॉडेक्स होता है इसमें पानी भर जाता है, जिसके कारण वो धीरे धीरे गल के ख़राब हो जाता है। मदर्स ऑफ थाउजेंड प्लांट, ये प्लांट भी बहुत ज़्यादा बारिश में गल के ख़राब हो जाता है। बोट लिली का प्लांट, जिसे हम रियो प्लांट भी बोलते हैं, इस ये प्लांट भी अगर आपके पास है दोस्तों और बहुत ज़्यादा इस पर बारिश का पानी गिर रहा है तो आप इस प्लांट को ज़रूर चेक करें। इनकी जो पत्तियां होती हैं इस तरीके से अंदर से गल के ख़राब हो जाती हैं और धीरे धीरे अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो पूरा प्लांट गल के ख़राब हो जाएगा। जितनी भी इसके अंदर आपको गली हुई पत्तियां दिखती हैं तो आप उन पत्तियों को हटा के प्लांट को अच्छे से साफ कर लें, नहीं तो प्लांट आपका बहुत जल्दी मर सकता है। और साथ ही दोस्तों जितने भी हमारे बल्ब वाले प्लांट होते हैं, जैसे ये कलेडियम का प्लांट है, जितने भी बल्ब वाले प्लांट होते हैं जो बल्ब से ग्रो होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा अगर उसमें बारिश का पानी पड़ता है तो जो बल्ब होती है वो सड़ने लगती है और प्लांट धीरे धीरे ख़राब हो जाता है। इसके साथ ही स्पाइडर प्लांट भी बहुत ज़्यादा बारिश पड़ेगी तो ये प्लांट भी गल के ख़राब हो जाएगा। कैक्टस कैक्टस की कोई भी वैरायटी हो, बहुत ज़्यादा बारिश से ये गल के ख़राब हो जाती है। इसलिए जितनी भी आपके पास वैरायटी है कैक्टस की, आप उन्हें बहुत ज़्यादा बारिश के पानी से अलग रखिए। अगर कैक्टस में बहुत ज़्यादा बारिश का पानी गिरेगा तो वो इस तरीके से गल के बिल्कुल ख़राब हो जाएगी।
दोस्तों, अगर आपके पास हट जोड़ का प्लांट है और गमले में लगा है तो ये प्लांट भी बहुत ज़्यादा बारिश से गल के ख़राब हो जाता है। ज़मीन में प्लांट लगा है तो कोई दिक्कत नहीं होती, गमले में लगा रहता है तो बहुत ज़्यादा बारिश में ये प्लांट भी गल के ख़राब हो जाता है। इसके साथ ही जेट प्लांट भी अगर बहुत ज़्यादा लगातार बारिश हो रही है तो ये प्लांट भी हमारा गल के ख़राब हो जाता है। मनी प्लांट भी दोस्तों, इसको बारिश बहुत ज़्यादा पसंद होती है, लेकिन अगर लगातार बारिश हो रही है और गमले की मिट्टी बिल्कुल गीली ही रह जा रही है तो ये प्लांट भी नीचे से गल के ख़राब हो जाता है। स्नेक प्लांट स्नेक प्लांट की दोस्तों कोई भी वैरायटी हो, बहुत ज़्यादा बारिश के पानी से नीचे से गल जाती है और धीरे धीरे पूरा का पूरा प्लांट सड़ जाता है। स्नेक प्लांट ऐसा प्लांट है दोस्तों, अगर ये गलने लगता है तो इस प्लांट को बचाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसके साथ ही क्रेसुला प्लांट क्रेसुला प्लांट भी दोस्तों अगर बहुत ज़्यादा बारिश होगी तो ये प्लांट भी गल के ख़राब हो जाएगा और इस प्लांट को भी बचाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। अगर क्रेसुला का प्लांट नीचे से गल रहा है तो आप इसकी ऊपर की स्टेम की कटिंग ले लें और इसे फिर से ग्रो करें। इस तरीके से दोस्तों आपको अपने इन पौधों को बारिश के पानी से बचाना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिश के पानी से और जब प्लांट गमले पे लगे रहते हैं तो प्लांट गल के ख़राब हो जाते हैं। जितने भी आपके प्लांट गमलों में लगे हैं दोस्तों, उनके ड्रेनेज होल चेक कर लीजिए। अगर ड्रेनेज होल बंद हैं तो उनको खोल दीजिए, जिससे अगर अगर उनमें एक्स्ट्रा बारिश का पानी आ गया है तो वो ड्रेनेज होल के रास्ते निकल जाएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।